नमस्कार, India News Sports में आप सभी का बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रोहित पुनेठा। भारतीय cricket टीम के पूर्व तेज गेंदबाज और भारत के पूर्व फील्डिंग कोच Venkatesh Prasad नाराज हैं, BCCI से नाराज हैं और इतने नाराज हैं कि नाराजगी में उन्होंने BCCI से पंगा ले लिया है। बल्कि पंगा क्या, एक ट्वीट के जरिए उन्होंने BCCI के अधिकारियों को लताड़ लगाई है और इस लताड़ के पीछे वजह है सरफराज खान की अनदेखी। अब आप कहेंगे सरफराज खान कौन है? सरफराज खान मुंबई के वो क्रिकेटर हैं, मुंबई के वो बल्लेबाज हैं जो पिछले काफी वक्त से बहुत शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं और घरेलू क्रिकेट में लगातार वो रन्स भी बना रहे हैं और पिछले दो सीजन तो बहुत शानदार गए हैं सरफराज खान के, उनके बल्ले से जमकर रन्स निकले हैं। पिछले दो सीजन की अगर मैं बात करूं तो करीब 136 की औसत से सरफराज खान ने रन स्कोर किया है और उन्हें घरेलू क्रिकेट में भारत का डॉन ब्रैडमैन तक कहा जाता है। लेकिन एक ऐसा शख्स जो कि घरेलू क्रिकेट में इतनी कंसिस्टेंसी के साथ रन बना रहा है, उसकी अनदेखी हो रही है इंटरनेशनल क्रिकेट में, उसको शामिल नहीं किया जा रहा है नेशनल टीम में। इस बात को लेकर नाराजगी जाहिर की है Venkatesh Prasad ने। उनके करियर के आंकड़ों पर मैं और आगे फोकस करूंगा, लेकिन नाराजगी के पीछे मेन वजह, मेन कारण क्या है, पहले वो जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। Venkatesh Prasad नाराज इसलिए हैं क्योंकि इस बार पूरी उम्मीद थी कि अभी जो ऑस्ट्रेलिया का हिंदुस्तान में दौरा होने वाला है उस दौरे में सरफराज खान को जरूर शामिल किया जाएगा। इसके पीछे सरफराज खान के चमत्कारिक आंकड़े ही मैं कहूंगा बल्लेबाजी के, ये फैक्टर रहा। आ, लगातार रन सरफराज खान ने बनाए, लेकिन चूंकि टीम का ऐलान हुआ और उस टीम के ऐलान का जब किया गया तो उसमें उस स्क्वाड में सरफराज खान का नाम नहीं था। इस बात को लेकर कई क्रिकेटर्स ने आलोचना की थी, लेकिन Venkatesh Prasad खुलकर सामने आ गए हैं, वो खुलकर सरफराज खान का सपोर्ट कर रहे हैं। उनका कहना है कि टीम में शामिल होने के लिए और क्या चाहिए, वो लगातार अपने बल्ले से रन्स बना रहे हैं। पिछले दो सीजन के दौरान उनके बल्ले से एक ट्रिपल सेंचुरी निकली है, दो डबल सेंचुरी सरफराज खान ने बनाई हैं, दो, दो सेंचुरीज उन्होंने लगाई हैं और उनका जो औसत है 136 का के आसपास का औसत है जिससे वो रन बना रहे हैं। अगर मैं उनके फर्स्ट क्लास करियर की बात करूं, क्रिकेट करियर की, तो फर्स्ट क्लास करियर में अब तक वो 12 सेंचुरीज लगा चुके हैं, 13 सेंचुरीज माफ कीजिएगा, क्योंकि रिसेंटली अभी दिल्ली के अगेंस्ट भी उन्होंने ये सेंचुरी लगाई है और ये सेंचुरी इन अ रो थी, यानी कि तीन सेंचुरीज बैक टू बैक अभी आ, इसी सीजन में सरफराज खान ने लगाई है। उनके पूरे करियर के फर्स्ट क्लास करियर के औसत की अगर मैं बात करूं तो 108 से ऊपर का उनका औसत है, लेकिन इसके बावजूद भी वो खिलाड़ी जो लगातार कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहा है, आ, उसको क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है, इस बात को लेकर Venkatesh Prasad नाराज हैं। बल्कि उन्होंने कहा है कि यह सिर्फ सरफराज खान को नजरअंदाज नहीं किया जा रहा है, उनकी प्रतिभा को नजरअंदाज नहीं किया जा रहा है, उनकी बल्लेबाजी को नजरअंदाज नहीं किया जा रहा है, बल्कि ये घरेलू क्रिकेट की तौहीन है। उन्होंने कहा कि और क्या पैमाना है, अगर आपको नेशनल लेवल पर खेलना है तो उसके लिए पैमाना यही है कि आप घरेलू क्रिकेट में अच्छा परफॉर्म करें। और घरेलू क्रिकेट में अच्छी परफॉर्मेंस के बाद भी अगर सरफराज खान जैसे खिलाड़ी को टीम में जगह नहीं मिलती है तो फिर इसे घरेलू क्रिकेट की तौहीन ही कहा जाएगा। और इसी को लेकर वो भड़के हैं, बरसे हैं BCCI अधिकारियों के ऊपर, सेलेक्टर्स के ऊपर। अब देखना यह है कि क्या जो फटकार लगाई गई है एक तरीके से Venkatesh Prasad ने, एक तरह से जो ध्यान दिलाया है सरफराज खान की तरफ, क्या इसका असर BCCI पर पड़ेगा? हालांकि वो वो एक चीज और कहते हैं, Venkatesh Prasad कहते हैं कि बड़ा सिली रीजन दिया जाता है सरफराज खान को टीम में ना शामिल करने का कि वो उनका वजन थोड़ा सा ज्यादा है। वो कह रहे हैं कि इससे आपको क्या फर्क पड़ता है, मैदान पर वो फिटनेस साबित करने के बाद उतरते हैं, वो जब उनका बल्ला चलता है खूब रन्स बनाते हैं, और एक खिलाड़ी जिसने पिछले 32-33 मैच में 12 सेंचुरीज लगा दी हो, उसकी फिटनेस को लेकर आप कैसे सवाल खड़े कर सकते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि team india में बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका वजन सरफराज खान से ज्यादा है, तो ये सिली एक्सक्यूज है कि इस वजह से सरफराज खान को कंसीडर नहीं किया जाता कि उनका वजन है। उन्होंने कहा आप करियर रिकॉर्ड्स देखिए, आंकड़े देखिए, और आंकड़े बोलते हैं कि सरफराज खान इस समय घरेलू क्रिकेट में सबसे शानदार बल्लेबाज है, लेकिन फिर भी उनकी अनदेखी सवाल खड़े कर रही है और इसीलिए अपनी नाराजगी जाहिर की है Venkatesh Prasad ने।